जा USU भूए आज हम पेने लाइज फिर प्रमुत में है लाइज उपाइज लगा से इसे बाउंडरी के लिए टेप लगा लेंगे अगर आपके पास मास्किंग तेप या जी तो में है तो अगर आपके पास यूज़ादाँ स्टिकनियस कम करने से और इस अप कैसी कि आप कम कैसे करेंग य 캐 तीप को खोलेंगे अभी निकालेंगे और यूज़े उसकeu पर तीन चार अर भार जो भी आपका सर्फेस है उसके मि एपका स्टिक बटंगे और फिर इसके बाद लगा देंगे तो अभी मैं सेलो टिप लगा लेती हूँ तो मैंने अपनी शीट अपने पेज पर सेलो टिप लगा लिया गाईज और अभी हम अपनी लैंढ कर लएक को बनाना शुरू करते हैं और हम अपने black color को भी अच्छे से लगा लेंगे Or जैसे अभी मैंने black color लगा लिया है देख सकते हैं आप तो मैं नीचे भी पानी को तो अच्छे से split कर दूंगी दूस्से color के लिए और अब हम लेंगे portion blue color तो भी मैं यहाँ पे पॉर्शन बू कलर लगा रही हूँ देखो मेरे पॉर्शन व्लूड अच्छ लगा रहा है तो हमारा जो ब्लैक कलर है वह थोड़ा सा लाइट लग रहा था इसलिए में और ब्लैक कलर मिंक्स कर लिए इसमें और अभी आप देख सकते हैं, मैं इसको अच्छे से spread कर यूँ, blend कर रही हूँ और मैंने थोड़ा सा version blue color ले लिया है और अभी मैं नीचे भी पानी spread कर लूँगी हमारे third color के लिए हमारे third color हम लेंगे cobalt blue color cobalt blue color और अभी मैं कुबार्ट ब्लू कलर को भी लगा लूंगी तो देख सकते हैं हम अच्छे से लगा लेंगे गाइस कुबार्ट ब्लू कलर तो थोड़ाचे मैं पॉर्शन ब्लू कलर भी ले रही हूं क्योंकि हमां पॉर्शन ब्लू कलर लाइट हो गया था अब मैं इसको अच्छे से मिक्स ब्लेंड कर देती हूं तो मैं भूल गई थी मैं नीचे भी उसी ब्लेक ब्रश से ही कर दिया ब्लैक कलर की ब्रश से और अब ही मैं थोड़ा से दुबारा से कबार प्लू कलर ले रही हूं इसको फेक्स करने के लिए तो अगर हम जैसे हैं अब हमारा हो गया है हमको नीचे से उपर तक करना होता है तो अभी हम यहाँ जितना हमारा स्पीस पुचाए वहां पर हम ब्लैक कलर करेंगे और उपर एक मूर बनाएंगे और बस सिंपल सब्रॉक है उतने में हम ब्लाइक कलर करेंगे कर देंगे भू माउंटीन का लुक देगा उर जैसे अभी जतना में हम ब्लेक कलर कर देगे शोटएस को नहीं से में और कर आपको के अ था से और देने कर देंगे हुन कर लेंगे और नहीं ही है है ज दुहें हम ब्लैक मोन बना देंगे न Matrix जैति गजएम्रेश क्फत्रogi और और अभी जितने में आउटलाइन करते हूं इतने में हम कर लेंगे ब्लैक का लो अच्छे से तो अभी मैंने यहाँ पर ब्लैक कलर कर लिया है अब हम इसको थोड़ा सा उपर और करेंगे तो कि थोड़ा सा अच्छा ओर उपर कर लेते हैं थोड़ा सा ताकि खाली खाली ना लगे और येस और अभी मैं यहाँ पर ग्रास बनाने की सोच ज्यूंप तो अगर आप के पास खराब रश है तो आप खराब रश से अच्छे से बन सकती है ग्रास लेकिन मिल पास खराब ब्रश नहीं थी जिस जो ऐसे फटी फटी से होती है तो मैं इसको ही उसकरने की सोच जई थी इसे हमारी ब्रश भी खरास हो सकती है और इसे नहीं हुआ जैसे मैंने सोचा था और अब हम सिंपल में थर्ट से कर रहें अपनी जैसे से हम करते हैं देख सकते हैं अच्छे से हो गया है यह और अब हम सिंपली आप पर वाइट कलर से मून बना देंगे और जैसे अभी मेरा कलर सुखा नहीं था बैग्राउंड का इसलिए हम थोड़ा और वाइट कलर ले रहे हैं और जब आपका बैग्राउंड सुख जाए आपको जब भी ही मून बनाना है और देख सकते हैं कितना से हो गया है और अभी मैं स्टार्स बनाऊंगी हम अपनी ब्रश में वाइट कलर को लेंगे और दूसरी ब्रश लेंगे और उसके साथ असे यह डैप डैप करेंगे जैसे भी दिखाउंगे मैं आपको जासे देख सकते किन अच्छे से हो रहा है तो यह बनागा है तो पर देखियाहाई तोड़ा और कलर लेते हैं थोड़ा और शप्नाती है और ये हमारे स्टार्स बन चुक्के है ऐसी वीडियो के हैं हमारे चैनल को लाइक करें शेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हम मास्किंग टेप उतारना भूल के हम सेलो टेप उतार लेते हैं और सेलो टेप उतारने के बाद हमारी लेंस्केप तो कम्प्लीट हो जाएगा आपको हमेशा मास्किंग टेप हो या कोई भी टेप हो उसको बहार की तरफ से उतारना हो था कि हमारा जो पेज़ हो फटेना यह लेंस्केप बनके तयार हो गया है और मिलते हैं निक्स्ट वीडियो में जो तक हमारी वीडियो का लाइक करें और हमारे चैनल पे आपको जो भी वीडियो अच्छी लगए वो देखना जरूर और यह है कुछ वीडियो यह जरूर देखना गाईस बबाई झाल